Hello everyone, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम shell script से रिलेटेड एक और टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि कैसे हम getconf utility को यूज़ कर सकते हैं PAGE_SIZE फाइंड आउट करने के लिए या page memory size find out करने के लिए। अब क्या होता है पेज मेमोरी साइज ये भी हम समझेंगे। एक नॉर्मल सी स्क्रिप्ट बनाएंगे जहाँ पे सिर्फ उस वैल्यू को हम फेच करके देखेंगे क्या उसका आउटपुट आता है। साथ में ये भी देखने वाले हैं कि क्या केस सेंसिटिव है, अगर केस सेंसिटिव है तो कौन से केस में हमें रखना चाहिए स्क्रिप्ट लिखते टाइम। ये सारी बेसिक चीज़ें हम इसी पर्टिकुलर सेशन में कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो हर बार की तरह हमारा प्रोसेस सेम रहेगा। सबसे पहले मैं आपको स्क्रिप्ट दिखाऊंगा और उस स्क्रिप्ट के अंदर हम स्क्रैच से कुछ कोड लिखेंगे, है ना। फिर जो वो कोड है उसको समझेंगे लाइन बाय लाइन। ज़्यादा बड़ा स्क्रिप्ट नहीं है, जस्ट टू थ्री लाइन्स का स्क्रिप्ट रहेगा और उसके अंदर हम बस फेच करके देखेंगे कि getconf क्या वैल्यू रिटर्न कर रहा है हमारे PAGE_SIZE के लिए। ठीक है, फिर उसका जो आउटपुट आएगा उसको आउटपुट को समझेंगे। आउटपुट के लिए मतलब जो हमारा केस सेंसिटिविटी है उसको समझने के लिए हम दो स्टेप में उसमें चेंजेस करके देखेंगे और फिर लास्ट में जब सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी प्रैक्टिकली कि कैसे हम वैल्यूज़ को फेच कर सकते हैं, क्या वैल्यूज़ का आउटपुट आ रहा है, फिर हम उस आउटपुट को समझेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ थोड़े से नोट्स प्रिपेयर किए हुए हैं। मैं आपको इस नोट्स को वॉक थ्रू कराऊंगा और इससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि हम PAGE_SIZE क्यों यूज़ करते हैं। ठीक है, तो I think now we are good to start the session. So अभी क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे work L N K enter. Work L N K करने के बाद में आपके पास ये work with object link screen open हो जाएगी और इस स्क्रीन के ऊपर हमारे पास काफ़ी सारे फाइल्स और डायरेक्टरीज बने हुए हैं ऑलरेडी। ठीक है, तो इन्हीं में से एक जो डायरेक्टरी हम हर बार यूज़ करते हैं वो है Tech Sharmit, तो इस पर मैं ऑप्शन फाइव ले लूँगा और यहाँ पे हमारे पास काफ़ी फाइल्स भी हैं। अब इसमें से जो हम स्क्रिप्ट फाइल यूज़ कर रहे हैं अभी के लिए वो है sharmit three dot S H. उन लोगों को बता देता हूँ कि अगर आप में से कुछ ऐसे हैं जिनको अभी फर्स्ट टाइम ही ये स्क्रिप्ट बना रहे हैं तो उनके लिए बस एक इन्फॉर्मेशन है कि आप जब भी shell script बनाते हो तो ये आपको मेक श्योर करना है कि आपकी जो shell script है उसके पास एग्जीक्यूटेबल परमिशंस हों, क्योंकि अगर एग्जीक्यूटेबल परमिशंस नहीं होंगे तो फिर आप उस चीज़ को रन नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो ये हमेशा मेक श्योर करना कि एग्जीक्यूटेबल परमिशंस हमारे पास हो। एक बार आपकी स्क्रिप्ट पे एग्जीक्यूटेबल परमिशन होगी तो फिर आप इस स्क्रिप्ट को इजीली रन कर सकते हो। अब क्वेश्चन आता है कि एग्जीक्यूटेबल परमिशन कैसे प्रोवाइड की जाती है, तो उसके लिए हमने एक पहले ही ऑलरेडी एक सेशन कवर कर चुके हैं जहां पे हमने देखा था कि कैसे सी एच मोड कमांड की हेल्प से हम किसी भी फाइल को एग्जीक्यूटेबल परमिशन प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो अभी आगे प्रोसीड करते हैं, इस पे लेते हैं ऑप्शन टू और यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे हमने एक मल्टी लाइन कमेंट डाल के रखा है जिसमें प्रेजेंटर का नेम है Tech Sharmit और सेशन का नेम है get C O N F utility in shell script.
ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। यहाँ पे बस एक टॉपिक शो करने के लिए हमने ये लाइन लिखी। अब इसके बाद में हम लिखते हैं इको कोट्स और यहाँ पे लिखेंगे fetching page page underscore size using getconf utility. अब आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने यहाँ पे PAGE_SIZE पहले स्मॉल में लिखा था, फिर उसको चेंज कर दिया। उसका रीज़न पता है क्या है? उसका रीज़न ये है, ये केस सेंसिटिव है, तो आपको PAGE_SIZE कैपिटल में लिखना है और getconf स्मॉल में लिखना है ना। इस इको में आप कुछ भी लिखोगे तो वो प्रिंट हो जाएगा, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ पे मैं स्मॉल में भी लिखता तो ये प्रिंट तो हो जाता, बट एक्चुअल कमांड में हम इस तरह से लिखते हैं। इसीलिए आप हमेशा हैबिट बना लो कि जब भी आप किसी वेरिएबल को यूज़ कर रहे हो तो कैपिटल में ही लिखो, अदरवाइज क्या होगा, फिर आप यहाँ पे स्मॉल लिखोगे तो कमांड में भी स्मॉल ट्राई करोगे और वो फिर एरर देगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पे यूज़ करेंगे एक्चुअल यूटिलिटी। तो अभी हमने यहाँ पे जस्ट लिखा fetching page size using getconf utility. इधर लिखते हैं हम getconf space page underscore size, ठीक है, और इतना करके बस सिंपल हमारी स्क्रिप्ट जो है वो रेडी हो गई। तो आप देख रहे हो बहुत ही सिंपल सी स्क्रिप्ट है। अब इस स्क्रिप्ट को कब यूज़ किया जाता है? जब यूज़ किया जाता है सपोज आपको कोई ऐसा स्क्रिप्ट लिखना है जहाँ पे आपका फ्लो डिपेंड करेगा PAGE_SIZE पे, कि पेज का हमारा जो मेमोरी PAGE_SIZE है वो कितना है, उसके बेसिस पे आप कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करना चाह रहे हो। ठीक है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं अपने getconf को। ठीक है, तो getconf क्या करेगा, आपको PAGE_SIZE की वैल्यू ला के देगा और फिर आप उस वैल्यू को यूज़ कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे से इसको करता हूँ सेव और एग्जिट F3 से, और इस स्क्रिप्ट को हम रन करके देखेंगे। तो रन करने के लिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा सबसे पहले QSH। QSH क्या करता है, Qshell command prompt को ओपन करता है और इधर हम हमारे स्क्रिप्ट का पाथ रखेंगे। ठीक है, स्क्रिप्ट का, तो slash home slash sharmit slash tech sharmit slash sharmit dot sharmit three dot S H. ठीक है, हमारी जो फाइल है वो sharmit थ्री है। इतना करके ही हमें बस एंटर करना है। एंटर करते ही आपके पास ये इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, fetching page size using getconf utility, जो एक हमारा हार्ड कोडेड टेक्स्ट है, और फिर वैल्यू आ रही है इसकी four zero nine six, four zero nine six. ठीक है, तो ये एक्चुअल में क्या है ये आउटपुट, इस आउटपुट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसी के लिए मैंने यहाँ पे कुछ नोट्स प्रिपेयर किया, आपको मैं समझाता हूँ वहाँ पे। तो इसको कर लेते हैं थोड़ा सा एनलार्ज और फिर हम देखते हैं कि क्या इसमें लिखा है। देखो ब्रेक डाउन किया हुआ है कमांड को। तो सबसे पहले बात आती है getconf। ये क्या है, this is a standard command used in Unix like operating system, या आप बोल सकते हो अपने Qshell पे।
Including the Qshell in IBMI, ठीक है। It is used to query system configuration variables. तो ये किस लिए यूज होता है? सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन वेरिएबल्स को यूज करने के लिए, एक्सेस करने के लिए। तो ये तो क्लियर हो गया कि getconf क्या होता है, एक कीवर्ड है या एक कमांड बोल सकते हो जिसके हेल्प से हम सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन वेरिएबल्स को एक्सेस करते हैं। फिर बात आती है PAGE_SIZE की। This is the specific system configuration variable being queried by the getconf conf command, ठीक है। तो ये क्या है, स्पेसिफिक सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन वेरिएबल है जो क्वेरी किया गया है getconf command के through. It typically refers, it typically refers to the size of, of a memory in bytes, ठीक है। तो ये क्या करता है, इट, ये रेफर करता है size of memory page in bytes. Memory pages are fixed length contiguous, contiguous block of virtual memory and their size can vary depending on the system architecture, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया कि क्या वेरिएबल है, क्या वैल्यू रिटर्न करता है। तो ये क्या होता है, एक मेमोरी पेजेस क्या होते हैं, are fixed length contiguous blocks of virtual memory and their size can vary depending on the system architecture, ठीक है। तो ये वैल्यू जब हमारे को लेनी हो, जब आपको नंबर ऑफ, uh, PAGE_SIZE निकालना हो तो आप इसको यूज करोगे। अब जैसे यहाँ पे क्या आउटपुट आया था हमारे पास, 4096। This is the output of command indicating that the page size on IBMi system where this command was executed in forty, uh, ninety-six bytes और 4 kilobytes, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्चुअल साइज आया। तो अगर अपन इसको समराइज करें तो क्या आता है, the command getconf page size queries the system for the size of memory page, ठीक है। तो PAGE_SIZE किस लिए यूज हो रहा है, getconf के साथ में मेमोरी, हमारे मेमोरी पेज के साइज को फेच करने के लिए। And the output 4096 indicate that each memory page on the IBMi system is 4096 bytes और you can say 4 kilobyte in size, ठीक है। तो आई थिंक अब आपको ये पूरा थियोरेटिकल भी क्लियर हो गया कि क्या हमारा पर्पस था, क्यों हमने इसको यूज किया। अब मैं फटाफट से आपको बता देता हूँ कि कभी अगर आपको सेम चीज़ को सीएल से एग्जीक्यूट करना तो कैसे करोगे। उसके लिए आपको सिंपली लिखना पड़ेगा work M B R P D M. यहाँ पे हम लेंगे ऑप्शन 2, ये एक ऑलरेडी प्रोग्राम बना हुआ है। इस प्रोग्राम में, इस प्रोग्राम को हम यूज़ करते हैं शेल को रन करने के लिए सीएल के थ्रू, ठीक है। तो आपको सिंपली डी सी एल लिख के वेरिएबल डिक्लेयर करना है, वेरिएबल का नेम, टाइप, स्टोरेज और लेंथ आ जाएगी। और फिर सी एच जी वेर लिख के आपको एफ फोर करके वेरिएबल का नेम और स्क्रिप्ट का पाथ आ जाएगा, जो है slash home sharmit tech sharmit sharmit three dot S H. Last में आपको S T R Q S H करके एफ फोर लेना है और वेरिएबल का नेम प्रोवाइड करना है। जैसे ही ये वेरिएबल एग्जीक्यूट होगा तो हमारे जो आउटपुट है वो आ जाएगा। अच्छा, एक बार, एक सेकंड, आई थिंक हाँ मैंने ये पहले भी कंपाइल किया हुआ है, तो मैं इसको डायरेक्टली कॉल करके दिखा देता हूँ आपको आउटपुट क्या आ रहा है अपना।
तो अदरवाइज आप लोग 14 से इसको कंपाइल कर सकते हो, 14 एंटर और यहाँ पे वाई और एन ले सकते हो, बट मैं जस्ट स्टोरेज को सेव करने के लिए मेरे इस सिस्टम पे स्टोरेज का इश्यूज है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर डायरेक्टली इसको आपको कॉल करके दिखाता हूँ। तो आउटपुट क्या आ रहा है हमारे पास, fetching page size using getconf utility 4096। तो वही आउटपुट है जो हमारा स्क्रिप्ट रन करने के बाद आया था, ठीक है। तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, वही सेम आउटपुट हमारे को यहाँ पे मिल गया। तो आई होप अब ये पूरी चीज़ आपको क्लियर हो गई कि कैसे हम getconf utility के थ्रू PAGE_SIZE या मेमोरी, मेमोरी PAGE_SIZE का वैल्यू फेच कर सकते हैं getconf variable command के थ्रू, ठीक है। और साथ में हमने इसका थ्योरेटिकल भी डिस्कशन कर लिया जो आप यूज़ कर सकते हो अपने इंटरव्यू के क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही था, नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech sharmit.